आप अपने बच्चों के सामने दूसरों के बच्चे का रोल मॉडल मत बनाओ, ऐसे मत करो देख, तीस साल के उमर में उसने ये किया, चौबिस साल के उमर में वो अलड़ी दो प्रमोशन ले चुका है, वो अलड़ी दो साल से he is working abroad और वो ये कर रहा है, वो कर रहा है, रेस मत करो, ये race नहीं है, ये जिन्दगी है, दूसरे बच्चे ये कर रहा है, उसने ये अचीव किया, उसने किया होगा, किया होगा, आप जानते नहीं हो, और नहीं भी किया होगा, आपको दिख रहा होगा, कि वो कुछ कर रहा है, लेकिन आप वो अंदर से तूट रहा है, वो बापरी ये क्या हो गया आप उसकी हालत जानते नहीं हो आप उसे role model मत बना और नहीं भी होगा हो सकता है वो super success होगा उसको अपनी जिन्दगी जीना है और आपके बच्चे को अपनी जिन्दगी जीना है compare मत करो देख वो कितना आगे बढ़ गया तू कितना पीछे रह गया compare मत करो यार हर एक बच्चा हर एक individual अब बच्चा नहीं कह सकते हो अगर वो 20-22-24 साल का है हर एक individual एक अलग individual है उसके अपने advantages है disadvantages है strengths है weaknesses है हर चीज है उसको support करो उसको grow होने दो उसको develop होने दो उसको विकसित होने दो हर तरीके से जैसे मैं कहता हूँ physical physical activity करना चाहता है जो भी है adventure sports जो भी करना चाहता है करने दो उससे support करो mental activities करना चाहता है कुछ नया पढ़ाई करना चाहता है किसी और कोर्स में कोई unusual कोर्स लेना चाहता है support है उसको encourage करो उसको facilitate करो हाँ आप afford नहीं कर सकते हो आपके घर में कोई कमाने वाला नहीं है आपको पैसों की तंगी है जरूरत है ठीक है उसके कंडे पे वो breadwinner का बोज आता है तो वह उसको बात अलग है बोज उसको उठाना पढ़ लेना उठाना पड़ेगा तो वह उठाएगा वह वह अलग चीज़ है वह अलग चीज़ है लेकिन आप afford कर सकते हो आप comfortable हो गरीबी आपके सर पे मंडरा नहीं रहा है बुरे दिन आ नहीं गये हैं अच्छे ही दिन चल रहे हैं तो उसे अगर दो साल चार साल कुछ और करना है वो माउंटन क्लाइमिंग करके आना चाहता है वो गुर सवारी सीखना चाहता है ओके वो जो भी करना दुनिया गूमना चाहता है अगर आपके पास पैसे हैं दुनिया गूमाओ यार लेट देम गो ट्राव 20-20 साल की उमर में आएगा, वो मज़ा वो जिन्दगी में कभी नहीं ले सकेगा, वो 30 या 40 या 50 साल की उमर में वो मज़ा नहीं ले सकेगा, बुड़ा होगा वो मज़ा नहीं ले सकेगा, यंग एज में ट्रावेल करते हो एक मज़ा कुछ और ही होता है, और वो आपको डेव वो potential को strong बना देता है, expose करता है, आपके potential में growth होगा, आप basically विकास होगा, सही तरह से विकास होगा अपने बच्चे का, विकास उसे करने दो, उसको support करो, उसको encourage करो, जितना कर सकते हो बिटा जाओ, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, और करो, और करो, आखिर में वो अपने किसान बनाएगा, भरोसा रखो, वो करेगा, मैं हूँ आपका दोस्त, कृष्दी अर्बन अक्सल, जै माराश्च्ट, जै हिंद, जै जवान, जै किसान,